नमस्कार दोस्तों, आज हम आप लोगों को मेटल और इलाव का अबजेक्टिव कुश्चन बताने जा रहे हैं, जो आप दो चारों ब्रांच के लिए हैं, यानि कि अर्थात इलेक्टिकल, मेकेनिकल, शीविल और इलेक्ट्रोनिक्स और यह चेप्टर, बेसिक प्लस अप्लाइड, दोनों कमेश्टी के लिए हैं, यह आप लोगों को बहुत इंपोर्टेंट है यह चेप्टर, और मजएधार है भी है, और यह एक्जाम में आना ही आना है, यह देखो पहला कुश्चन है, इसमें काया कि तर्म एनोड मड, एनो प्लेट और एक इंपूर मेटल प्लेट होता है, जब आप लेक्टरोलाइसीक कराते हो, ऑक साईज डिकरीज करते जाती है, और वह कंटेणर की बॉटम में बठते जादी है, जिसे हम आनोड काते हृ, यह करना कि तर्म क्या है, है किसको बसाती है, पहला कर yang इंपूर मेटल acting as anode के रूप में anode coated with mud यह भी नहीं होगा impure metal acting as anode impure metal तो हम anode के रूप में करते हैं लेकिन anode mud तो होगा नहीं गरा insolubal matter collecting under the anode anode के नीचे insolubal matter collect हो रा है during electro refining of metal आ गया ना calcium silicate तो आपका answer हो गया कि जब electro refining of metal कराते है तो insolubal matter जो होगा inode के under collecting होते जाएगी जिसे हम inode mud करते हैं यह answer आपका फश्ची हो गया फश्ट का गया अस्परस्ट हो गया second ने करेक को कीज यूजड इन metallurgical प्रोसेस चिप्ली इज करा कि metallurgical धातो कर्म प्रक्रिया में को का यूजड किया जाता है चिप्ली क्या है हूं यह में दिया है फ्लस्क रेड्यूसिंग अजट शी में स्लै ऑक्षिडाइजिंग अजट जो कोख होता है तो रेड्यूसिंग अजट यह होता है तो रेड्यूसिंग अजट आप इसको जानते हो वैसे सवस्टांस दो दूसरे पदार्थ के ऑक्षिडेशन नंबर को डिक्रीज कर देता है उसे रेड्यूसिंग अजट करते है और ऑक्षिडाइजिंग अजट जो दूसरे पदार्थ को ऑक्षिडेशन नंबर को बढ़ा देता है तो कारवन जो होता है दुसरे पजातों को ऑक्सीडेशन नमबर को डिक्रीज कर देता है और ठाथ हुआ अपना ऑक्सीडेशन नमबर बढ़ा देता है इसलिए इसे ऑक्सीडेशन करता है और यह रिड्यूसिंग एजेंट के रूप में खाल जाता है अब यहां पर देखनों थर्ड कुस्ट रोकी एंड सिलीकस मैंटर एसोसियेटेड वी थैनों और से जुड़े रोकी और सिलीकेट मैंटर क्या है उसको हम क्या करते हैं थलस्क कहिएगा मैंट्रिक्स या गैंग मिंदल्स और स्लैड ता आयस्क में रोकी और सिलीकेट या जो आयस्क में पाई जाती है तो आप जामते हो कि आयस्क में उपस्थी तसुधियों को गैंग या मैट्रिक्स करते हैं या तेंत कलास से ही पढ़ते आ रहे हो इंसर इसका मैट्रिक्स से आप गैंग हो गया मिनल्स पॉर्ठ कूर्श्चन है कि दमैक लड़िकल प्रोशेस इन वीच अ मेटल इज ऑप्टेंड इन एफ्योज्ड एस्टेत इसकौर्ड प्याता है दॉप्र प्रक्रिये जिसमें धातु प्राप्ट होती है सवस्ता में इस अप्टेंड इन्पूश्ट इस स्टेट कोड़ क्या कहिए घ्लब्द जब कर दो करेंगे 134 प्रॉट्थ फलोटेशन रोस्तिंग श्मल्टिंग या आपका करने की प्रक्रिया है यह को अकसिजन को क्रूपिति में करते हैं यह समैंटिंग एक ऐसी प्रक्रिया होती है जिस प्रक्रिया में में जो होता है कि इस एस्टेट में प्राइब होती है इसका हो गया दी अब करें फाइब कोश्चन दर्मेटल ऑक्साइड इंप्रिव्टी इन दमेटल इस रिमूब्ड बाइद प्रोसेस मेटल ऑक्साइड इंप्रिव्टी जो पाई जाती है मेटल में उसको रिमूब करते हैं और शेडियर नहीं रोस्टिंग विदिद्वारा इस भी नहीं होगा यह आपका पॉरिंग होता है यह आपका विदियो मेटलर्जी में पॉरिंग डाला गया है इससे आप बढ़िया से यह आपका फाइफ कोश्चन होगा इसे नोट्स करिया है अब आप कोश्चन नंबर सिख्स देख सकते हो गारा की इन ओपन हर्थ फ़र्नेश नहीं कि हर्थ प्रोसेस और मैनुफेक्ट्चर ऑफ इस्टील फ्यूल एज योज़्ट गरा की इस्टील के मैनुफेक्चर में इस्टील के पनुफेक्चर के लिए ओपन हर्थ फ़र्नेश में फ्यूल बने इन्दन का उप्योग हम क्यों करते हैं किसलिए करते हैं ए में दिया प्रोडियूसर गैस बीपे पोल गैस सी में वाइल गैस डी में वाटर गैस तो आप लोगों जो फीगर हमने बताए हूंग इस्टील और आइलन उसमें जो आपनों ने फ्यूल के रूप में जो यूज किये हो वह प्रोडूसर गैस करते हैं इसके बाद भी में सोल्डर इज एंड एलाव और से वेंड पुस्टन है सोल्डर जो होता है किस चीज का इलाव होता है तो सुल्डर आपनों को बतलाए ग फॉर्त होगा तो पर और एसने भी नहिंए नहीं होगा वी में लेड़ और कि यहांपका उगा लेड़ और कि यहें को मिस्ट करते हैं तो हमारा इलाव सोल्डर बनता है नकिल और इसबी यहां रखना सोल्डर जो एन आप लेड एंड इन अद नबर 8 में कह रहा है कि in which of the following process the concentrated ore is heated in excess of air to a temperature at which the ore is heated in excess of air to a temperature at which the ore does not melt the kiss process k antargar temperature किस्ताब पर गर्म करते हैं कि ओर जो होता है मेंट नहीं करता है ओर इज़ इटेड हो गया ठीक है excess of air to a temperature at which यहां पर देखो दो चितबार लिखा विया है क्या सब्सक्राइब करता है कि जो ओर है आपका किस टंप्रेचर पर गर्म करते हैं कि वह मेंट नहीं होता है यह में करेंट करेगा च्माइट पर मेंट कर जाएगा लिक्विफिकेशन पर इसमें करया कि डजनोट मेंट तो रोस्टिंग जो होता है या sulfide ISP को हम लोग oxide में change करता है या पढ़े होगे आपनों zinc sulfide को oxygen में जलाते हो या zinc oxide अपला से सो टूब gas करता है या balance करना है टूब कर दो या थिरी कर दो तो twice चेड़ेन हो गया और sulfur 2 है तो twice चेड़ेन हो गया या करता है कि zinc sulfide हो रहा है जो हमारा एयर के उपस्तिती में गर्म करते है इसको या हमारा zinc oxide बनता है और इस टूब gas मुक्त हो जाती है इस case में जो metal है वो मेटल नहीं करती है अगला question है इस तरह इस question का इंस रोस्टिंग हो गया कि the metal present in non-feros cello is non-feros cello में कौन सा metal उपस्तित होता है aluminium, copper, iron non-feros का मतलब iron उसमें main constituent नहीं होगा इसले answer क्या होगा? aluminium भी हो सकता है, copper भी हो सकता है, zinc भी हो सकता है लेकिन iron नहीं होगा यहाँ पर all of these दिया है answer इसका D हो गया, all of these अब आप question देख सकते हो, किन में किन metallurgical, metallurgy, flask is a substance used to converge flask का एक सबस्तांस है, जिसको बदला जाता है तो किस चीज में, the metallurgy process में किस, metallurgy प्रक्रिया में flask को हम converge करेंगे किस चीज में D में दिया, fusible impurities to infusible material में B में दिया, infusible impurities से, fusible में converge कर देता है flask C में दिया है, minerals into silicate, soluble particles to insoluble impurities तो इस case में आप लोगों को, flask को हम converge करते हैं तो किस रूप में, flask जो होता है, infusible impurities होता है जिसे fusible में converge कर देता है तो gang और flask को मिला देते हैं तो यह slag बन जाता है तो यह आपका gang और flask infusible material है जो fusible में converge हो जाता है तो answer इसका B हो गया इसको notes कर लो question number 11 आपको कह रही है कि open heart process of steel manufacturing involves oxidation of impurities of big iron at about 1500 degrees by the following तो कह रहा है कि open heart process में किसके manufacture में? इस्टीर manufacture में जो आपका oxidation involved होता है कब? इस iron जब 1500 degrees शीप है impurities होती है following किसके आगार पर होता है A में calcium silicate B में hematite lime stone इस case में कों सा हम और्स यूज़ करते हो? iron के लिए red hematite ore यह 1500 degrees शीप है red hematite ore को किया जाता है यहाद रटना hematite पिर अगला स्वाल है which of the following nickel allow is used for making chemical textile dye textile dye petroleum and food processing plant में karakinin में से किसमे है nickel allow का उप्योग हम making करने बनाने में chemical textile dye petroleum और food processing में करते हैं पहला दियाए में constant bk icon iconol shee में monal metal और nichrome food processing petroleum dye industry textile और chemical industry में तो हम निकिल allow के monal metal का यूज करते हैं यह याद रखना है यह monal metal का यूज food processing में आप लोग को बताय गया है metal और रिलाव में question number 13 जो कह रही है duralium contain above duralium में आपको क्या पाई जाती है कितना percent almonium a में दिया है 95 percent almonium b में 40 percent almonium c में 60 percent d में 15 percent almonium तो जो duralium होता है उसमें 95 percent almonium पाई जाते हैं यह याद रखना 14 question है कि the law used to make safety plugs और cookers के लिए cookers के safety plugs जो होता है city जो बस्ती है high alarm देती है each किसीज का बना होता है वह कौन से allow का use करते हुआ a में दिया है wood metal b में rose metal c में type metal d में गुरद जो cookers में high alarm के रूप में जो allow का use करते हो वह wood metal का होता है यह यहार रखना हो पिरकाता कि allow containing copper 80 to 95% जबकि s n जो है team team 20 से 5% तक होती है इस cold उसे क्या करते है a में बोरंद दिया है a में बोरंद दिया है b में आपका brass दिया है she में soldier दिया है और d में german silver इसमें आपका कौन सा होगा इसमें 80 to 95% copper और 20 से 5% इस case में जब copper की मातरा जादे होती है तो वह आपका बोरंज होती है यहार रखना की बोरंज में copper जो होगा 80 से 95% जबकि 20 से जब 80 रहेगा 20% अगर 95% copper है तो 5% जब रहेगा तो वह बोरंज का निर्मार करता है बोरंज रहेगा यह नोट्स कहें लोगए अब कुस्चन नमबर सुल्लम ने कह रहा है कि वीच है 0 0 coefficient of expansion तो किस का किस में 0 coefficient of expansion होता है A में inward B में shoulder C में pewter None of these 0 coefficient of expansion हमने बताया भी था कि इनवार जो होता है उसमें आपका 0 coefficient of expansion होती है अगला स्वाल है कि वीच वन आफ दा फर्नेश इमांग दा फोरोई गैंड प्रोडूश्ट एड प्रोडूश्ट प्रोडूश्ट तो कौन सा फर्नेश्ट जो है आपका बहुत ही उच टम्परेचर पर होता है इमांग में ब्लाश्ट फर्नेश बihin में इल्ट्रीक फर्नेश मफल फर्नेश रिवर्बरेटरी फर्नेश बातवान में जो आपका फर्नेश uh वा इल्ट्रिक फर्नेश पर होती है के राकि अगला कुश्यन ग राक्राकी टिंजो है तुछेकिन लिख्टर में आपका रीक्षिन और लिचिंग सब्सक्राइब। बहुत इंपोर्टेंट है लीचिक तो अंगला स्वाल है की पर्मानेंट मेंग और दोर्फ के दोरा सी में इश्टील वे भॉत एएंड-ई न इसके में पर्मानेट मेंगरेट जो तयार होती है वो याद रखना इस्टील से सयार की जाती है फिर question number 20 है most useful form of iron is सबसे ज़्यादा iron का useful रूप कौन सा होता है iron, peak iron steel, rough iron all of these तो बर्दमान में हम लोग इस्टील का उपियोग हम लोग बहुत करता है इसको नोट्स करता है question number 21 देख सकते हो 21 करता क्या है स्वाल करा है scrap steel can be used to reduce तो यहाँ पर अच्छा नहीं दिखना है तो यह अच्छा देखा लोग to reduce the cost of production of steel तो इस्टील के production के cost में कमी लाने के लिए scrap steel का use किया जाता है तो किस साब process में इन किस में LT process open heart process में reverberatory process में blast furnace process है प्रयाद रखना है blast furnace steel और iron हम लोग तयार करते हैं यह script steel का use हम लोग blast furnace में करते हैं अब है question number last आपका in open heart process of steel making the acid impurities present in iron ore are generally removed removed by using करता की open heart process steel बनाने के open heart process में for the making of acidic impurities इस्टीक इंप्रूटीज के बनाने के लिए इस्टीर के हर्थ प्रोसेस में present iron ore जो होता है removed होता है किसके द्वारा basic lining के द्वारा acidic lining के द्वारा neutral lining के द्वारा इस्टीक इस्टीक है इस्टीक इंप्रूटीज जो present है iron ore में using remove करना है या basic lining नहीं इस्टीक lining का use करना होगा इस्टीक को धूर करने के लिए या हो गया आप लोग का metal और इलाव से objective question और मिलते हैं next video के अंतर रवारा द्वारा झाल झाल